सम्टा अंदुलन समीती के साथ समर्ण समाज के लोगों ने प्रदर्शन के दौरान सांसत के निवास पर टायर जला कर विरोध प्रदर्शन किया और सांसत से एक्ट के विरोध में समर्थन की मांगी जब सांसत उम्बिला घर पर नहीं मिले तो प्रदर्शन कारी महिलाएं उग्र हो गई और उन्होंने सांसत की घर पर चुड़िया फे की हंगामे की सूचना पर विधायक संदीब शर्मा मौके पर पहुँचे तो उनने भी विरोध का सामना करना पड़ा इस जोरान बीड में उनके साथ धक्का मुकी भी हो गई सांसत की तरफ से उनकी पत्नी भी प्रदर्शन कारीों के बीच कहुची लेकिन प्रदर्शन कारी नहीं माने हालाद जादा बिगरने लगे तो विधायक संदीब शर्मा वहां से निकल गय इसके बाद लोगों ने पास में ही CID सर्किल पर जाम लगा दिया आधी गंटे तक प्रदर्शन कारीों ने जाम लगाए रखा बाद में AASP राजेश मील की समझाईश के बाद प्रदर्शन कारी माने और जाम खुला प्रदर्शन कारीों ने SCXT एक्ट के त्वी रोध में 6 सितंबर को उगर आंदोलन की चतावनी दी है आधी शंता आंदोलन के प्रजिनी जियों द्वारा और अस्वाने रोगों द्वारा पहले M.P. महोदय के निवास पर और उसके बाद में यहां पर C.A.D. सर्किल पर इनके त्वारा आपने मांजे रखी गई, C.A.D. सर्किल पर फुट समय के लिए मानव चैन बना हुआ है इनोंने अपना मैसेज देने के लिए रास्ता जाम दिया है पुलिस और सुजाता है डिबार्टमेंट में सबीज आपके ने इस लिप लेन के मादें से समझ ते इसको शुगम तरीकेश की इतालत है इनको समझाईश की गया है कि वो लोकांत्रिक तरीकेशे अपनी बात को रखें और तानूल अपने हाथ में नहीं दें कि इनों ने समझाईश के बाद यहां से जाम को हटाते वे इमाने को रुपला को हटाते वे और यहां से वो अपने अपने गड़ों के चले है